हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं जा रही हूँ लाल मिर्च का अचार बनाने, यानी कि मोटी लाल मिर्च का भरवा अचार बनाने, जो काफ़ी ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। इसे सालों भर आप स्टोर करके रख सकते हैं और इसे आप किसी भी समय, किसी भी वक्त, किसी भी चीज़ के साथ आसानी से खा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ही टेस्टी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस बार मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ मैं मुझे कभी इस तरह से मोटे लाल मिर्च नहीं मिली है। हर साल मुझे पतली लाल मिर्च मिलती थी, इस बार मुझे लाल मिर्च मोटी वाली मिली है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और इसे देखिए, मैं काफ़ी अच्छे तरीके से पहले धो ली हूँ, फिर पंखे के नीचे मैं इसे सुखा लूँगी और सुखा ली हूँ, या आप धूप के भी अंदर सुखा सकते हैं। तो मेरे यहाँ धूप नहीं थी तो मैं इसे पंखे के नीचे ही रख के इसे सुखा ली, ड्राई कर ली हूँ। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो चलिए पहले इसका मसाला मैं तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए, मैं पाँच चम्मच धनिया ली हूँ गोटा, और ये तीन चम्मच मेरा सौंफ है, और इसमें मैं सरसों ली हूँ चार चम्मच काली वाली, और पीली वाली भी मैं यूज करूँगी। तो ये देखिए, मेरी अजवाइन है तीन चम्मच, चार चम्मच मेरी जीरा है। और अभी सभी गोटे ले रही हूँ जिसे मुझे ड्राई रोस्ट करना है, और जिसे रोस्ट नहीं करना है उसे मैं ऊपर से दूंगी। तो ये देखिए, पीली सरसों भी मैं पाँच चम, चार चम्मच ली हूँ। तो चलिए अच्छी तरीके से मैं इसे ड्राई रोस्ट कर लेती हूँ। तो ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ इसका नमी ख़त्म करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है रोस्ट। तो ये देखिए, मेथी भी मैं दो चम्मच डाली हूँ, और आपके पास जितनी क्वांटिटी में है मिर्ची उसके अनुसार आप सारे मसाला का यूज करिएगा। तो ये देखिए, मैं अच्छे तरीके से इसे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। काफ़ी अच्छे तरीके से इसकी हल्की महक भी आने लगी है, बहुत प्यारा लग रहा है। तो चलिए मैं गैस ऑफ कर देती हूँ और इसे ठंडाने के लिए रख देती हूँ। तो ये इसी कर, पैन में मैं पीली वाली सरसों को भी मैं थोड़ी सी ड्राई कर लेती हूँ, और ज़्यादा नहीं करना है। और इसे मैं साथ में इसलिए नहीं भूनी क्योंकि ये दो टुकड़े वाली है और इसे एक साथ पीसेंगे तो ज़्यादा ही महीन हो जाएगी। तो ये देखिए, मैं तेल गरम कर लेती हूँ। सरसों तेल मैं यूज कर रही हूँ, दो कप है, और इसे तभी तक गरम करना है जब तक इसमें से धुएं ना निकले। इसे जलाना नहीं है, सिर्फ धुएं निकलने तक ही गरम करनी है। तो चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मेरी मसाले अच्छे तरीके से ठंडा गई है। तो चलिए मिक्सी जार में मैं शिफ्ट करती हूँ और इसे दरदरा मैं पाउडर बना लेती हूँ। दरदरा करना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो अच्छी तरीके से दरदरा पीस गई है। तो उसी में ये पीली सरसों भी डाल के अच्छी तरीके से एक बार चला दी हूँ।
तो ये देखिए एक बर्तन में ली हूँ और सारे मसाले मैं इसमें तैयार करूँगी। तो मिक्सी जार से मसाला मैं इसमें निकाल करके ले ली हूँ। तो चलिए अब ऊपर से जो मसाला मुझे मिलाना है वो मैं मिलाती हूँ। तो मैं क्या क्या यूज कर रही हूँ, तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक चम्मच मैं Kalonji ली हूँ और ये डेढ़ चम्मच मेरी हल्दी पाउडर है, इससे ज़्यादा नहीं देना है। तो Kalonji भी ज़्यादा यूज नहीं कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो कड़वापन आ जाएगी। और ये मेरी Hing है, एक चम्मच, एक चम्मच से थोड़ी कम ही है। और ये मेरी काली नमक है, काली नमक में एक चम्मच फुल डाली हूँ, एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा। और ये मेरी आमचूर पाउडर है। आमचूर पाउडर यदि आपके पास नहीं है तो आप नींबू गार के दो दे सकते हैं। तो मैं चार चम्मच ली थी, तो तीन चम्मच का ही मैं यूज कर रही हूँ। और ये देखिए लाल मिर्च का पाउडर है, जैसा आप तीखा खाना चाहते हैं उसके अनुसार आप दे सकते हैं। तो मैं चार चम्मच लाल मिर्च का पाउडर यूज कर रही हूँ और आप कम खाना चाहते हैं तो कम यूज कीजिएगा। तो मैं चार चम्मच दी हूँ। नमक स्वाद के अनुसार डालना है, तो मैं अभी तीन चम्मच दे रही हूँ और टेस्ट करके मैं देख लूँगी कि नमक मेरी कैसी है। यदि लगेगी तो फिर से मैं लगाऊंगी, नहीं तो नहीं दूँगी। और काफ़ी अच्छी बन के तैयार होती है। कोई कोई नमक फ्रेंड्स कम नमक देने से ही नमक पूरा हो जाता है, तो इस पे भी ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए मेरी तेल है, तेल जो गरम करके रखे थे, दो चम्मच मैं तेल इसमें डाल दी हूँ और इसे अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लेती हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आप सालों भर मिर्च को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसमें विनेगर का यूज करना है। तो विनेगर देखिए मैं दो चम्मच ले ली हूँ। इसी समय मैं इसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ मसाले में ही, और जिससे सभी मसाले के साथ मेरी अच्छे तरीके से विनेगर मिक्स हो जाए। नहीं तो आप बोयाम में जब भरिएगा तो उस समय भी आप दे सकते हैं विनेगर। तो मैं मसाले में ही विनेगर डाल देती हूँ, जिससे सालों भर मेरी मसाला और मिर्ची का अचार सेफ रहे। तो चलिए चलिए मिर्ची काटना हम शुरू करते हैं। तो मिर्ची का ऊपर का पोर्शन मैं काट करके हटा दी हूँ और इस तरीके से आप एक लकड़ी की मदद से या चाकू या चम्मच की मदद से उसके अंदर के आप सारे बीए को निकाल लें अच्छी तरीके से। और इतने अच्छे तरीके से निकालना है फ्रेंड्स कि आपकी मिर्ची ना फटे और काफ़ी अच्छी तरीके से निकालना है। तो ये देखिए मैं उस लकड़ी की मदद से भी निकाल के दिखा दी हूँ और इस चम्मच की मदद से भी देखिए इस तरीके से पूरी सफाई करनी है, पूरी होल नज़र आना है कि एकदम खाली हो गया हो। यदि आप उस तरीके से नहीं करना चाहते हैं तो ये देखिए बीच में भी चीरा लगा करके इस तरीके से आप सारे बीए को निकाल सकते हैं। पूरा नहीं निकालना चाहते हैं तो हाफ भी निकाल सकते हैं। तो मैं पूरी सफाई कर देती हूँ। तो इस तरीके से देखिए मैं गोल वाला में ही सारे मसाले तैयार करूँगी, इसी में मैं भरूँगी, मैं बीच का चीरा वाला नहीं बनाऊँगी।
तो इस तरीके से मैं सारे मिर्ची का बिया निकाल ली हूँ। तो ये देखिए आप चम्मच, चाकू और लकड़ी की मदद से सारे बिये इजली तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये देखिए मैं जो साइड से काटी थी ऊपर वाले टॉप वाले, तो जो मिर्ची मेरी एक्स्ट्रा कटी हुई है मैं उसे काट के निकाल लेती हूँ। सिर्फ डंठल को मैं फेंकूँगी और इन सभी मिर्ची के बिये को मैं मसाले में यूज करूँगी। यदि आप चाहते हैं यूज करना तो कर सकते हैं, नहीं तो इसे साइड रख दीजिए। तो मैं मसाले में यूज करूँगी इस बिये को, मैं फेंकूँगी नहीं। तो इस तरीके से चलिए मैं मिक्स कर दी हूँ। अब देखिए मैं सारे मिर्ची में मसाला भरने के लिए रेडी हो गई हूँ। तो ये देखिए मैं किस तरीके से भर रही हूँ। एक उंगली के मदद से आप पूरा दबाव देते हुए पूरे मिर्ची के अंदर भरिए और खाली नहीं रहना चाहिए, पूरा पोर्शन अच्छे तरीके से भर जाना चाहिए। तो देखिए भरते समय ऊपर का पोर्शन तो भर जाती है लेकिन मसाले नीचे तक नहीं जाती है। तो आप ये लकड़ी की मदद से दबाव देते जाइए तो सारे मसाले आपके नीचे चले जाएंगे और ऊपर खाली होती जाएगी। तो इस तरीके से आपको सारे मिर्ची को अच्छे तरीके से फिलअप कर लेना है, कहीं भी जगह ना रहे। तो देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से एकदम टाइट मिर्ची भर गई है। काफ़ी आसान है फ्रेंड्स इसे बनाना। मम्मी, नानी, दादी सब इसे बनाया करती थी, लेकिन अब तो ये हम लोग को बनाना है। तो इसीलिए नए जनरेशन भी इजली तरीके से इसे बना सकते हैं। कोई मेहनत नहीं है फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो इस तरीके से देखिए मैं सारे मिर्ची को भर ली हूँ और एक जो मैं बीच में चीरा काट के दिखाई थी तो इसे भी देखिए मैं इस तरीके से मसाले भर के दिखा दे रही हूँ। और इस तरीके से भरने के बाद आप ऊपर से बंद करिए दोनों तरफ से और बीच में जो भी एक्स्ट्रा मसाला निकलता है उसे आप साइड कर दीजिए। तो इस तरीके से आप सफाई कर लीजिए मसाले को। तो चलिए मेरी मसाला तो काफ़ी अच्छे तरीके से मिर्ची में भर गई है, थोड़ी सी मसाले मेरी बच गई है। तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी मेरा मेजरमेंट मसाले की काफ़ी अच्छी थी, मसाला मेरा एक्स्ट्रा नहीं बचा। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरीके से टाइट मेरी मिर्ची भरी हुई है, पूरा फिलअप है, कहीं जगह खाली नहीं है, काफ़ी अच्छी लग रही है। तो चलिए जिस बोयाम में आपको रखना है, जिस जार में, तो उसे पहले अच्छी तरीके से आप सफाई कर लीजिए गर्म पानी से और सुखा लीजिए। तो मेरे पास दो जार है, तो इस छोटी जार में मैं नहीं रखूँगी क्योंकि इसमें पूरी मिर्ची मेरी नहीं आएगी, तो बड़े जार में ही डाल देती हूँ। तो इस तरीके से एक एक करके सारे मिर्ची मैं इसमें डाल दी हूँ। तो आप देख सक रहे हैं कि कितनी अच्छी लग रही है। इस अचार को फ्रेंड्स आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए जो एक्स्ट्रा मसाला था मैं उसे भी इसमें डाल दी हूँ और जो तेल गरम करके मैं रखी थी उसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। यदि आप चाहते हैं कि मेरी मिर्ची तेल से डूब जाए तो आप और तेल गरम करके एक्स्ट्रा आप इसमें डाल सकते हैं।
और आराम से आप इसे धूप में डाल दीजिए, यदि धूप है तो। यदि नहीं है फ्रेंड्स तो घर के ही अंदर रहने दीजिए। दो तीन दिन के अंदर आपके ये खाने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी इस रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए। यदि पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends, thank you.